दिल्ली में पानी को लेकर हाहाकार क्यों मचा? क्यों दिल्ली के लोग पानी को लेकर परेशान हैं? क्या वजह रही दिल्ली में जिसकी वजह से लोग आज पानी को परेशान हैं?
पाँच साल में पाइपलाइन बिछाएंगे, हर घर में टूटी में पानी आएगा।
इस साल के अंत तक, दिसंबर तक दिल्ली के हर घर के अंदर पाइपलाइन से पानी पहुंच जाएगा। दोस्तों,
साल डेढ़ साल के अंदर हंड्रेड परसेंट दिल्ली में टूटी से पानी पहुंच जाएगा।
मेरा ये सपना है कि दिल्ली के हर घर में मैं 24 घंटे पानी पहुंचाऊं। 24 घंटे पानी होना चाहिए, उस पर लगा हुआ हूं मैं।
पानी का आना और पानी के बिल, इन दोनों पे हम काम कर रहे हैं। आप चिंता मत करो, इसका भी इंतजाम करेंगे।
ये सिर्फ भाषणबाजी ही साबित हुई। लगातार दिल्ली में पानी की समस्या होती रही है। आप सबको याद होगा, जब बारिश होती है तो बाढ़ की समस्या होती है दिल्ली में, जब ठंड होती है तो प्रदूषण की समस्या होती है दिल्ली में, और जब गर्मी आती है तो पानी की समस्या से जूझती है दिल्ली। दिल्ली हर मौसम में हर मौसमी समस्या से जूझती है। क्यों? क्योंकि हमारे जो नेता बैठे हुए हैं, जो दिल्ली पर राज कर रहे हैं, जो दिल्ली की सत्ता को चला रहे हैं, उन्होंने दिल्ली को अच्छा करने के लिए कुछ किया ही नहीं है। दिल्ली में जो विकास कार्य होने थे वो हुए ही नहीं है। सिर्फ भाषणबाजी हुई है, सिर्फ फ्री की चीजें देने के नाम पर लोगों को बरगलाया गया है। आज दिल्ली का जो ये हाल है सिर्फ इसी वजह से है कि दिल्ली के लोगों को रोज नए-नए शगुफे दिए गए कि हम अगली बार ये ला के देंगे, हम दिल्ली को लंदन पेरिस बना देंगे, हम दिल्ली को बहुत आगे ले जाएंगे, लेकिन हुआ।